हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel study gloss पर। मैं हूं डॉक्टर मोनिका और आज है 1 जनवरी 2022 का दिन। और सबसे पहले wish you very happy new year to you all. ये नया साल आप सभी लोगों की लाइफ में नए रंग लेकर आए, आप सभी लोग एक अच्छी सी जॉब लेकर लाइफ में सेट हो जाएं। इसी बेस्ट विश के साथ आज के सेशन को हम स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, where was the national para badminton championship 2021 held? राष्ट्रीय पैरा बैडमिंटन चैंपियनशिप 2021 का आयोजन कहाँ हुआ है? तो ये हुआ है भुवनेश्वर के अंदर। इसका करेक्ट आंसर है भुवनेश्वर। ओडिशा के खेल मंत्री तुषार कांति बेहरा ने शुक्रवार को यहाँ चौथी राष्ट्रीय पैरा बैडमिंटन चैंपियनशिप का उद्घाटन किया है और जिसमें 500 से अधिक खिलाड़ी भाग ले रहे हैं। और यह टूर्नामेंट रेलवे इंडोर स्टेडियम और भुवनेश्वर में किसी मेमोरियल ट्रस्ट में आयोजित किया जाएगा। चलिए सेकंड क्वेश्चन पर चलते हैं। सेकंड क्वेश्चन है, which Bollywood actress has been chosen as its person of the year 2021 by People for the Ethical Treatment of Animals India? People for the Ethical Treatment of Animals India ने किस बॉलीवुड अभिनेत्री को अपना पर्सन ऑफ द ईयर 2021 चुना है? तो इन्हें चुना गया है आलिया भट्ट को इसके अंदर चुना गया है। और जो people for the ethical treatment of animals है उसको पेटा के नाम से जानते हैं हम। और पेटा के बारे में बात करें तो पेटा एक पशु अधिकार संगठन है। इसका जो हेडक्वार्टर है वो यूएसए के वर्जीनिया में है। वर्ल्ड में इसके 20 लाख मेंबर है और ये अपने को विश्व का सबसे बड़ा पशु अधिकार संगठन होने का दावा करता है। और आलिया भट्ट के बारे में बात करें तो बॉलीवुड अभिनेत्री आलिया भट्ट को जानवरों के अनुकूल फैशन उद्योग का समर्थन करने के लिए और जानवरों से उनके लगाव और मुहिम को देखकर पेटा ने उन्हें 2021 का पर्सन ऑफ ईयर चुना है। आलिया भट्ट ने कुछ समय पहले फ्लेदर नाम के एक फूल कंपनी में इन्वेस्ट किया था जो मंदिरों में जमा फूलों से चमड़ा बनाती है। इसके अलावा आलिया भट्ट की vegan kids wear line add a mama को भी पेटा ने अवार्ड दिया है। थर्ड क्वेश्चन पे चलते हैं। The country has launched the world's first dual mode vehicle. विश्व का पहला ड्यूल मोड वाहन देश ने लॉन्च किया है, तो ये लॉन्च किया है जापान के द्वारा। जापान ने अपने शहर कायो में मिनी बस जैसी दिखने वाली दुनिया का पहला ड्यूल मोड वाहन पेश किया है। ड्यूल मोड मतलब ये दो तरीकों के रास्ते में चलेगी। इसके अंदर रबड़ के टायर रहेंगे और स्टील के टायर रहेंगे। रबड़ के टायर की मदद से ये रोड पर चल सकेगी और स्टील के पहियों की वजह से आप इसे पटरियों पर भी चला सकते हैं। इसमें एक बार में 21 यात्री बैठ सकेंगे और अगर आप इसे रेल की पटरियों पर चलाएंगे तो जो इसकी स्पीड रहने वाली है वो 60 किलोमीटर पर आवर रहने वाली है।
और इसे अगर रोड पर चलाएँगे तो 100 किलोमीटर पर आवर इसकी स्पीड रहने वाली है। तो चलिए अब हम वर्ल्ड्स फर्स्ट की बात कर लेते हैं। First anti COVID 19 stainless steel has been made by the scientist of which country? तो ये हांगकांग के साइंटिस्ट ने डेवलप किया है। World's first spacecraft to touch the sun, Parker Solar Probe, has been developed by the space agency NASA. First Europe country to approve cannabis for personal use, तो ये है Malta. First country in the world to have a four and a half day work week, United Arab Emirates के अंदर है ये। और world's first bitcoin city will be established in which country? तो ये है अल सल्वाडोर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has won two gold in the fourth para badminton national championship held in Bhubaneswar, Odisha? Odisha के भुवनेश्वर में आयोजित चौथी पैरा बैडमिंटन राष्ट्रीय चैंपियनशिप में किसने दो स्वर्ण जीते हैं? तो ये जीते हैं नीतीश कुमार ने। और इसके बारे में डिटेल से बात करें तो नीतीश कुमार ने ओडिशा के भुवनेश्वर में संपन्न हुई चौथी पैरा बैडमिंटन राष्ट्रीय चैंपियनशिप में दो गुना स्वर्ण जीता है। हरियाणा के नितेश ने अपने साथी तरुण ढिल्लो के साथ मिलकर विश्व के नंबर एक पैरा ओलंपिक खेलों के स्वर्ण पदक विजेता प्रमोद भगत और मनोज सरकार को पुरुष युगल फाइनल में सीधे सेटों में 21-19 और 21-11 से हराकर स्वर्ण पदक जीता है। इससे पहले नितेश ने पुरुष एकल वर्ग में भी स्वर्ण पदक जीता था। विश्व की नंबर एक S L three para badminton खिलाड़ी गुजरात की पारुल परमार ने भी स्वर्ण पदक जीता है, जबकि उत्तराखंड की मनदीप कौर और रजत और मानसी ने कांस्य पदक जीता है। फिफ्थ क्वेश्चन है, who has been appointed as Director General of Forest and Special Secretary? किसको वन महानिदेशक और विशेष सचिव नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किया है सीपी गोयल को, चंद्र प्रकाश गोयल को ये नियुक्त किया गया है और ये 1986 के आईएफएस अधिकारी है और इससे पहले ये उत्तर प्रदेश के वन विभाग के तहत प्रधान मुख्य वन संरक्षक थे। टॉप फाइव अपॉइंटमेंट्स की बात करें तो new co chairman of the finance industry development council ये है कमलेश गांधी को बनाया गया है। Thirty fifth chief secretary of Haryana state ये है Sanjeev Kaushal. New chief executive officer of e commerce company Myntra ये है बनी है नंदिता सिन्हा। इसके बाद में director general of narcotics control bureau ये है Satyanarayan Pradhan. New secretary general of Rajya Sabha ये है प्रमोद चंद्र मोदी। सिक्स क्वेश्चन है, which state has topped in the implementation of Shyama Prasad Mukherjee rurban mission? Shyama Prasad Mukherjee rurban mission को लागू करने में कौन सा राज्य शीर्ष पे रहा है?
तो ये रहा है तेलंगाना शीर्ष पे रहा है इसके अंदर और सेकंड रहा है तमिलनाडु और तीसरे स्थान पे रहा है गुजरात। और रूरबन मिशन की बात करें तो इसे 21 फरवरी 2016 में छत्तीसगढ़ के डोंगरगढ़ ज़िले से पीएम नरेंद्र मोदी ने इसकी स्टार्टिंग की थी। और यहाँ रूरबन का मतलब क्या है? रूरबन का मतलब है रूरल प्लस अर्बन। इसका मतलब हो गया कि रूरल एरिया में यानी गाँव में अर्बन जैसी, शहरों जैसी सुविधाएँ देना। और इसमें क्लस्टर का मतलब क्या हो गया? क्लस्टर का मतलब होता है आसपास के गाँवों को जोड़कर जो ग्रुप बना है उसे क्लस्टर कहते हैं। ठीक है, और क्लस्टर की रैंकिंग में दो समूहों में सांगारेड्डी के रयाकल क्लस्टर और तेलंगाना में कामारेड्डी के जुकल क्लस्टर को पहला और दूसरा स्थान मिला है और मिजोरम में आइजोल के एबो क्लस्टर को तीसरा स्थान मिला है इसके अंदर। चलिए बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की तरफ़। सेवन क्वेश्चन है which African country has become a member of the New Development Bank of the BRICS country कौन सा अफ्रीकी देश ब्रिस्क देशों का न्यू डेवलपमेंट बैंक का सदस्य बना है? तो ये बना है इजिप्ट, मिस्र बना है। ब्रिस्क देशों ने मिलकर 2014 में यह बैंक ब्रिस्क बैंक यानी कि न्यू डेवलपमेंट बैंक बनाया था, जिसमें इजिप्ट चौथा नया सदस्य बन गया है। इससे पहले सितंबर 2021 में एनडीबी ने यूएई, बांग्लादेश और उरुग्वे को नए सदस्य के रूप में मंजूरी दी थी। ठीक है, न्यू डेवलपमेंट बैंक के बारे में बात करें तो ये एस्टेब्लिश्ड हुआ था 15 जुलाई 2014 को। हेडक्वार्टर है इसका शंघाई, चाइना के अंदर। इसके चेयरमैन है केवी कामत, वाइस प्रेसिडेंट है सीआरओ है सर्विस जेबी, फाउंडर है ब्रिस्क ग्रुप। अगला क्वेश्चन है, who is the new managing director and chief executive officer of UCO bank? UCO bank ने नए प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी कौन बने हैं? तो ये बने हैं सोमा शंकर प्रसाद। इसका आंसर है सोमा शंकर प्रसाद। तो ये वर्तमान में एसबीआई के डिप्टी मैनेजिंग डायरेक्टर है और इनको यूको बैंक में एमडी सीईओ बनाया गया है और ये 2023 तक अपने पद पर रहने वाले हैं। अतुल कुमार गोयल की बात करें तो ये पीएनबी के न्यू एमडी और सीईओ बने हैं और इससे पहले ये यूको बैंक के एमडी और सीईओ थे। यूको बैंक की बात करें हम तो यूको बैंक एस्टेब्लिश्ड हुआ 6 जनवरी 1943 को। इसका जो हेडक्वार्टर है वो कोलकाता में है। एमडी और सीईओ बन गए हैं सोमा शंकर प्रसाद और इसकी टैगलाइन है honours your trust. Nine question है, Sanjay Arora director general Indo Tibet border police force has been given additional charge of which of the following departments. Bharat Tibet Seema police बल के महानिदेशक संजय अरोरा को निम्न में से किस विभाग का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है? तो ये दिया गया है सशस्त्र सीमा बल का। और इसके बारे में डिटेल से बात करें तो एसएसबी के प्रमुख राजेश चंद्र 31 दिसंबर को सेवानिवृत्त हो रहे हैं। बिहार कैडर के उन्नीस बैच के आईपीएस अधिकारी चंद्र ने जनवरी 2019 में सशस्त्र सीमा बल के महानिदेशक के रूप में पदभार संभाला था। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। Recently the India out campaign is related to which country? हाल ही में इंडिया आउट अभियान किस देश से संबंधित है? तो ये है मालदीव से संबंधित। और इंडिया आउट क्या है? दिसंबर के शुरुआत से ही यामीन की Progressive Party of Maldives India out campaign चला रहा है और पार्टी का कहना है कि इस कैंपेन का मकसद भारतीय सैनिकों को मालदीव से हटाने का है। और इसके बारे में बात करें तो हाल ही में मालदीव में राजनीति दलों ने इस अभियान का विरोध किया है और पिछले तीन वर्षों में सोशल मीडिया पर इंडिया आउट नारा देखा गया है। इंडिया आउट अभियान इन आरोपों के इर्द गिर्द केंद्रित है कि भारत सुरक्षा सहयोग के माध्यम से मालदीव में एक सैन्य उपस्थिति स्थापित करना चाहता है। तो चलिए थर्टी फर्स्ट दिसंबर की क्वेश्चन रिवाइज कर लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है सी डी एस सी ओ ने भारत में किन दो नई कोविड वैक्सीन को मंजूरी दी है? तो ये मंजूरी मिली है कोवोवैक्स और कॉर्बेवैक्स दोनों को। सेकंड क्वेश्चन है, भारतीय स्कीयर आंचल ठाकुर ने अंतर्राष्ट्रीय स्की महासंघ अल्पाइन स्कीइंग प्रतियोगिता में कौन सा पदक जीता है? तो इन्होंने जीता है ब्रॉन्ज मेडल। थर्ड क्वेश्चन है, पंजाब नेशनल बैंक के नए प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी कौन बने हैं? तो ये बने हैं अतुल कुमार गोयल। फोर्थ क्वेश्चन है, journalist of the year award 2020 किसे मिला है? तो ये मिला है दानिश सिद्दीकी को। फिफ्थ क्वेश्चन है, वायलेट बरुआ किस राज्य की पहली महिला पुलिस महानिरीक्षक बनी है? तो ये बनी है असम की। अगला क्वेश्चन है, ऊर्जा दक्षता सेवाओं की मुख्य कार्यकारी अधिकारी कौन बनी है? तो ये बनी है Radhika Jha. Global environment and climate action citizen award 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? तो इससे सम्मानित किया गया है विरल सुधीर भाई देसाई को। अगला क्वेश्चन है, सुशासन सूच, सूचकांक में कौन सा केंद्र शासित प्रदेश शीर्ष पर रहा है? तो यह रहा है new Delhi. Modi gambit decoding Modi 2.0 पुस्तक को किसने लिखा है? तो ये लिखा है संजू वर्मा के द्वारा लिखी गई है। टेंथ क्वेश्चन है, अंगारा ए फाइव रॉकेट को किस देश ने लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया है रशिया के द्वारा लॉन्च किया गया है। ये था कल का स्टडी ग्लॉस क्वेश्चन। देश में पहली बार ड्रोन से हुई दवाओं की डिलीवरी किस राज्य में हुई है? तो ये हुई है मेघालय के अंदर। और ये है आज का study gloss question, who has release the basic literacy and numerical index 2021? बुनियादी साक्षरता और संख्यात्मक सूचकांक 2021 को किसने जारी किया है?
तो इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स के अंदर देना है और आप सभी के लिए टेलीग्राम चैनल पर क्विज अपलोड कर दिया गया है, वहां जाकर आप इसे अटेम्प्ट कर सकते हैं। इस लेक्चर की pdf भी आपको वहां पे मिल जाएगी। आप सभी ने क्वेश्चन का सही आंसर दिया है और गाइज अगर सेशन आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। इन सभी क्वेश्चन की क्विज बनाकर आपको टेलीग्राम चैनल पर अपलोड कर दी जाएगी। तो चलिए हम मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you.